नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हम बात करेंगे कुछ दिनों पहले जो है एक वीडियो वायरल हुआ और काफी गंबीर विसे वाला वीडियो है आज कल इसके में के नए नए तरीके आ रहे हैं उन तरीकों में बात करें एक तरीका जो अभी आ चल रहा है डिजिटल अर देखिएगा कि नरंदर मोधी परदान मंत्री क्या कहता है इसके संदर में उससे पहले डिजिटल आरेस्ट होता क्या वीडियो भी आप देख लिजेगा जो वायरल हो रहा था डिजिटल आरेस्ट का सीधा सा मतलब यह होता है कि आपके वाटसप को वीडियो कोल करेगा फर आपके आधार कार्ड वेरिफिक्सिंग की बात करता है फिर आपसे एक जो है उससे कॉंपरमाइस करने की बात करता है कि हम ऐसा कर दीजी इस पर यह बात कर लिजी वैसा हो जाएगा कुल मिला के पैसे की ठगी की जाती है इसके संदर में जानते है परदा मंदिर मोधी ने आका स्वानी के जड़िए यह बात कही थी यह भी देख लेते हैं चलिए आउडियो सुनाता हूं अलो का इन्वेस्टिकेशन आफी से रहा है आप अपनी स्टेटमेंट काट कुराइए ताकि यह नंबर बलाब कर दिये जाए ओके यह बताईए का मैं किसके साथ बात का रहा हूं अपना अधार काट मुझे शो किजिए का वैरिफाइए करने के लिए आइए कर मेरे पास अभी का वैरिफाइए करने के लिए आप डरी ए ना अगर आ अपने कुछ नहीं की या तो आप डरीएंग आपके पास अधार काड है तो मुझे दिखा दीजिए वेरिफाइ कर रही है नहीं सर में गौंक आया था सर गर में सर ओके इतरी बीच में पूरी उप्चिक्टर तक की जाए इस विक्ति के वान साइड़ी वीडियो कार काट गरो एस पर तो प्रोटोकोल ओके यह ओडियो यह सिर्फ जानकरी के लिए नहीं है यह कोई मनोरंजन वारा ओडियो नहीं है सुनिएगा प्रदान मंदरी नर्दर मोदी की इस बात को कि यह कहना क्या चाह रहे है एक देश को इस विचार पर गंबिर विचार पर विचार करना चाहिए और जागरोख होना चाहिए इसी ऐसे किसी भी कोल से आपको डरना नहीं है खास तोर से कोई भी गवर्मेंट ऑफिसर आपको वाट्सप कोल नहीं करेगा देखिएगा आप क्या कहते है नर्दर मोदी जीस पर गहरी चिंता को लेकर के और गयों आया है आपने अभी जो बात्चीत सुनी वो डिजिटल एरेस्ट के फरेब की है ये बात्चीत एक पीडित और फ्रॉड करने वाले के बीच हुई है डिजिटल एरेस्ट के फरोड में फोन करने वाले कभी पुलीस कभी सिबी आई कभी नार्कोटिक्स कभी आर्बी आई ऐसे भाती भाती के लेबल लगाकर बनावटी अधिकारी बनकर बात करते हैं और बड़े कॉन्फिडन्स के साथ करते हैं मुझे मन की बात के बहुत से स्रोताओं ने कहा कि इसकी चर्चा जुरूर करनी चाहिए आईए मैं आपको बताता हूँ ये फ्रोड करने वाली गैंग काम कैसे करती हैं ये खतरना खेल क्या है आपको भी समझना बहुत जरूरी है और उको भी समझाना उतना ही आवशक है पहला दाव आपकी व्यक्तिकर जानकारी वो सब जुटा करके रखते हैं आप पिछले मैंने गोवा गई थे है ना इतनी जानकारी जुटा कर रखते हैं कि आप दंग रह जाएंगे दूसरा दाव भाहे का माहोल पादा करो वर्धी, सरकारी दप्तर का सेट अप, कानूनी धाराएं वो आपको इतना डरा देंगे फोन पर बातों बातों में आप सोज भी नहीं पाएंगे और फिर उनका तीस्रा दाव शुरू होता है तीस्रा दाव समय का दबाव अभी फैसला करना होगा वन्ना आपको गिरपतार करना पड़ेगा ये लोग पीडित पर इतना मनोवेज्ञानिक दबाव बना देते हैं कि वो सहम जाता है डिजिटल एरेस के शिकार होने वालों में हर वर्ग हर उम्र के लोग हैं लोगोंने डर की वज़े से अपनी मैनत से कमाये हुए लाखों रुप्य घमा दिये हैं कभी भी आपको इस तरह का कोई कॉल आए तो आपको डरना नहीं है आपको पता होना चाहिए कोई भी जाँच एजनसी फोन कोल या वीडियो कोल पर इस तरह पुस्ताज कभी भी नहीं करती मैं आपको डिजिटल सुरुक्षा के तीन चरण बताता हूँ ये तीन चरण है रुको सोचो एक्शन लो कॉल आते ही रुको गबराए नहीं शांत रहे जल्द भाजी में कोई कदम न उठाए किसी को अपनी व्यक्तिके जानकरी न दे संभव हो तो स्क्रीन सोट ले रेकोर्डिंग जरूर करे इसके बाद आता है दूसरा चरण पहला चरण था रुको दूसरा चरण है सोचो कोई भी सरकारी एजनसी फोन पर ऐसे धमकी नहीं देती नहीं वीडियो कॉल पर पुस्ताज करती है तो ये ऐसे पैसा की मांग करती है अगर डर लगे तो समझ ये कुछ गड़बड है और पहला चरण दूसरा चरण और अब मैं कहता हूँ तीसरा चरण पहले चरण में मैंने का रुको दूसरे चरण में मैंने का सोचो और तीसरा चरण कहता हूँ एक्शन लो राश्ट्रिय साइबर हेल्प लाइन 1930 डायल करे cybercrime.gov.in पर रिपोर्ट करे परिवार और पुलिस को सुचित करें सबूत सुरक्षित रखें रुको बाद में सोचो और फिर एक्शन लो ये तीन चरण आपकी digital सुरक्षा का रक्षक बनेंगे साथियो मैं फिर कहूंगा digital airhead जैजी कोई व्यवस्ता कानून में नहीं है ये सिर्फ बदमासों का गिरो है और जो लोग ऐसा कर रहे हैं वो समाज के दुश्मन है digital airhead के नाम पर जो फरेप चल रहा है उससे निपटने के लिए तमाम जाच एजेंसियां राज्य सरकारों के साथ मिलकर काम कर रही है इन एजेंसियों में तालमेल बनाने के लिए नेशनल साइबर कोडिनेशन सेंटर की स्थापना की गई है एजेंसियों की तरफ से ऐसे फ्रॉड करने वाली हजारों वीडियो कॉलिंग आईडी को ब्लॉग किया गया है लाखों सिम कार्ड मोबाइल फोन और बैंक एकाउंट्स को भी ब्लॉग किया गया है एजेंसियां अपना काम कर रही है लेकिन डिजिटल एरेस्ट के नाम पर हो रहे इस कैम से बचने के लिए बहुत जरूरी है हर किसी की जागरूपता तो डिजिटल अरेस्ट जो है यह आप समझ चुके होंगे और परधान मंदर नदन मोदी ने भी इस पर बहुत कुछ बताया तो तीनों चरण है आप सोचिएगा फिर विचार कीजेगा फिर एक्षन लिजेगा सबसे पहले ठेरिये रुख जाहिए डरिएगा नहीं सबसे पहले बात यह दिमाग में आपके होनी चाहिए कि इसने मुझे कॉल क्यों किया अगर ओपिसर है तो मुझे थाने बुलाएं एजनसी बुलाएं मुझे कॉल क्यों क्यों क्या कोई भी ओपिसर कॉल नहीं करेगा ऐसी किसी भी तरीकी इन्वेस्टिकेशन नहीं होती कास दोर से वीडियो कॉल वाटसब पे क्योंकि ये रिकोड नहीं होता इसलिए ये सब करते हैं इसी का फाइदा उठाते हैं तो याद रखिएगा इसी कैसित भी तरीके के जासे बनाएं ऐसे और भी बहुत सारे तरीक हैं सामने से लड़की कोई कोल करती है और वाटसब पे बहुत बहुत सारे जाएदे में आपना बन कर काप के जो है और ड्राफ बना रही हूं ऐसे कुछ बहुत सारे स्केम के नए ने तरीके हैं ये डिजिटल आरेस्ट एक बड़ा स्केम है इससे ध्यान रखिएगा और इससे बच कर रहेगा जागरुक रहेगा लोगों को जागरुक कीजी आपके पास कोल आ जाता है डरिये मत क्योंकि आप गलत नहीं है तो डरने क्या आफ सकता आपको कताई नहीं है तो दोस्तों डिजिट आरेस्ट पर नरंदर मोदी जिने में बहुत बड़ी ये बात कही है तो इसको लेकर भी जागरुक रहेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा नमस्कार